तो जैसा कि हम बात कर रहे थे शनि की महादशा के बारे में, अगर आपका कर्क लग्न हो तो कर्क लग्न में विभिन्न भावों में जब शनि स्थित होते हैं तो शनि की महादशा के दौरान आपको किस प्रकार के रिजल्ट मिलते हैं। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कर्क लग्न के लिए चौथे भाव की। अगर किसी भी जातक का चौथे भाव में शनि स्थित है कर्क लग्न में, तो शनि की दशा आने पर आपको किस प्रकार के रिजल्ट मिलने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले तो जो चौथा भाव है वो शुक्र का घर है। ऐसे में जब शनि आपका फोर्थ हाउस में है तो आपको शुक्र को देखना बहुत ज़रूरी है। अगर शुक्र बहुत अच्छी स्थिति में आपके चार्ट में है तो शनि आपको बहुत बेहतर परिणाम यहाँ देने वाले हैं। शनि की दशा के दौरान आप अपना जो व्यवहारिक जीवन है, जो आपका परंपराएं, जो रीति रिवाज जो चले आ रहे हैं, उनको अच्छे से फॉलो करेंगे। हो सकता है आपको माता का साथ और पिता का सपोर्ट उतना ज़्यादा ना मिले, लेकिन आप अपने बल पे बहुत कुछ कर लेंगे। शनि की दशा के दौरान आप बहुत अच्छी बिल्डिंग और अच्छा घर ऑन करेंगे। इसके अलावा एक अच्छी गाड़ी भी आप ऑन कर सकते हैं अगर शुक्र मजबूत स्थिति में है। शनि अगर यहाँ स्थित है थोड़ा सा आपको स्ट्रेस जरूर देगा, थोड़ा सा आपको जिम्मेदारियां अधिक देगा, क्योंकि यहाँ फोर्थ हाउस है और फोर्थ हाउस होने की वजह से शनि एक तो टेंथ हाउस को डायरेक्टली देख रहे होते हैं और साथ साथ में आपके डोमेस्टिक लाइफ की जिम्मेदारियां भी आपके पास होती हैं। वैसे में हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा जिम्मेदार व्यक्ति के रूप में नज़र आ सकते हो। आप अपने पारिवारिक मामलों में बहुत ही ज़्यादा सीरियसली और सक्रिय होकर भाग ले सकते हो। इसके अलावा ऐसा जातक अपने जॉब के मामले में बहुत ही सीरियस रहेगा। आपको प्रमोशन वगैरह या सैलरी इंक्रीमेंट के लिए थोड़ा इंतजार अवश्य करना पड़ सकता है, लेकिन शनि की दशा के दौरान आपका जो डोमेस्टिक लाइफ है, डोमेस्टिक जो सुख है आपको निश्चित रूप से अच्छा रहेगा। इसके अलावा इस प्रकार का शनि अपनी महादशा के दौरान आपको हर प्रकार की समस्या, हर प्रकार की जो जिम्मेदारी उसको भोगने के लिए, उसको पूरा करने के लिए क्षमता देगा। यहाँ शनि आपको थोड़ा सा स्ट्रेसफुल जरूर दिखाएगा स्टार्टिंग में, लेकिन आपके लिए स्टार्टिंग में उतना इजी नहीं होगा सब कुछ हैंडल करना। धीरे धीरे आपको शनि काफ़ी परिपक्वता दे जाएगा। इसके अलावा आप ये चेक कर लीजिए कि आपका जो लग्नेश है, लग्नेश कितना मजबूत है। अब आपके चार्ट में शनि क्योंकि वो सेवन्थ हाउस के और एट्थ हाउस के स्वामी बनते हैं, ऐसे में आपको कुछ जो इनकम होगी हिडन सोर्सेज के थ्रू हो सकती है, आपको विदेश में कनेक्शन के थ्रू भी कुछ चांसेस बन सकते हैं, आपको जीवन साथी से भी अच्छा सपोर्ट मिलेगा, जीवन साथी आपको फुली सपोर्ट करने वाला होगा। अगर आपका सेवन्थ हाउस अच्छा है आपका, तो निश्चित ही आपको जीवन साथी काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करेगा शनि की दशा में। इसके अलावा मेनली जो आपका फोकस रहेगा वो अपने करियर पर रहेगा। साथ ही आप ये भी देखेंगे कि आपकी कोई भी जिम्मेदारी जो आपके द्वारा छोड़ी ना गई हो, तो सारी जिम्मेदारियां आप पूरी करने को देखेंगे। ये थोड़ा सा आपको ज़्यादा बिजी रखेगा, आपकी लाइफ को थोड़ा सा ज़्यादा हार्ड बना देगा।
इसके साथ ही आप ये ज़रूर देख लें कि शनि जब महादशा स्टार्ट हो जाती है तो शनि के साथ कोई और ग्रह बैठा हुआ है या नहीं। इसके अलावा शनि का संबंध और कौन-कौन से ग्रहों से है, क्या वास्तव में शुक्र से डायरेक्टली शनि का संबंध बन रहा है। अगर देखिए शुक्र से शनि का संबंध बन रहा है और शुक्र मजबूत स्थिति में है तो निश्चित ही आप घरेलू जीवन का अच्छा आनंद भोगेंगे, आप अच्छी लाइफ स्टाइल वाले भी होंगे। लेकिन यहाँ शनि है, फोर्थ हाउस में शनि होने की वजह से बहुत ज़्यादा लग्जरियस चाहत आप में नहीं रहेगी, एक फिर भी नॉर्मल लाइफ जीने को ही आप देखेंगे। यहाँ का शनि थोड़ा सा आपको रिजिड बनाता है, अपने फैमिली मैटर्स में काफ़ी ज़्यादा अनुशासन देता है। हो सकता है थोड़ा सा आपको डिले भी करे आपके कामों में, लेकिन निश्चित रूप से आपको सक्सेसफुल ऐसा शनि बनाता है। साथ साथ में सबसे मेन बात शनि की दशा में ये भी है कि आपको जो रेस्पेक्ट मिलना चाहिए वास्तव में, जो अप्रिसिएशन मिलना चाहिए, जो मान सम्मान फैमिली में और बाहर के लोगों से मिलना चाहिए, वो अवश्य मिलेगा। फिर यहाँ शनि आपको दूर के लोगों से या आपके बॉस से फ़ायदा करवाता है। कभी-कभी आपको अपने कलीग्स के साथ कुछ विवाद हो सकते हैं, कलीग्स के साथ थोड़ा बहुत इश्यू आपको हो सकता है। अगर शनि की दशा आपको स्टार्ट हो चुकी है और आपके ऊपर कोई लीगल एक्शन लिया गया है या कोई लीगल मैटर आपके अगेंस्ट चल रहा है, तो ऐसे में शनि आपको काफ़ी रिलीफ देगा। फोर्थ हाउस का शनि है तो थोड़ा सा चिंता घर की ज़्यादा रहेगी, घर के मैटर को लेके आप ज़्यादा अनुशासित और सीरियस रहेंगे। अब डिपेंड करता है कि आपके ये दशा आते कौन से एज पीरियड में है। हो सकता है आपकी दशा बहुत ही स्टार्टिंग में आ रही है, बहुत लेटर एज में आ रही है, या किसी जातक को मिड एज में ऐसी दशा आ रही है। इसका बहुत गहरा इम्पैक्ट आपकी लाइफ पर देखने को मिलेगा। हो सकता है शनि की दशा आपको जैसे बहुत ही स्टार्टिंग की एज में आ रही है तो शायद आप शनि की दशा का उतना अच्छा लाभ ना ले सकें। हालाँकि हम सबसे पहले शनि की दृष्टियों की बात करेंगे, उसके बाद देखेंगे आपको प्रत्येक एज के हिसाब से आपको क्या रिजल्ट मिल सकते हैं आपकी मिड एज में या फिर लेटर एज में या फिर बहुत जल्दी जन्म होते ही स्टार्टिंग में, तो ये सब का भी अलग-अलग इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले शनि का जो एस्पेक्ट रहेगा आपके सिक्स्थ हाउस पर रहेगा। सिक्स्थ हाउस यानी इनका गुरु का घर है, तो ऐसे में धनु राशि है। धनु राशि जो है यहाँ काफ़ी अच्छे रिजल्ट शनि करने वाले हैं। Jupiter के साथ इनका अच्छा संबंध है। Jupiter अगर आपके चार्ट में मजबूत स्थिति में है तो ऐसे में एक तो शनि आपको कर्जों से मुक्ति दिलाएंगे, आपकी डेली लाइफ में आने वाली समस्याएं, आपको हेल्थ वाइज कुछ जो इश्यू आ रहे हैं उनसे, इसके अलावा आपको कार्यस्थल पर किसी भी प्रकार की दुविधा है, किसी भी प्रकार की परेशानी है, उसमें आपको शनि पूर्ण रूप से सपोर्ट करने वाले हैं। इसके अलावा शनि की इस दशा में आपके लिए आपकी जो डेली लाइफ है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगी। डेली लाइफ में आप क्या कब कर रहे हैं, कुछ जो आप प्लान कर रहे हैं रेगुलर आप कर रहे हैं या नहीं कर रहे, किसी रूटीन को पर्टिकुलर फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे, ये सब तो आपको एक अच्छे रूटीन को फॉलो करना चाहिए, एक अनुशासन में रहते हुए अपने काम को अंजाम देना चाहिए।
उसके बाद शनि यहाँ से एस्पेक्ट करते हैं आपके टेंथ हाउस को। देखिए टेंथ हाउस को शनि जब एस्पेक्ट कर रहे हैं, यहाँ आपको थोड़ी बहुत जल्दबाजी शनि दे सकते हैं। अगर मंगल आपके चार्ट में मजबूत स्थिति में है तो ऐसा शनि आपको बहुत जल्दी आपके काम की वजह से एप्रिसिएशन दिलाएगा, आपको मान सम्मान बहुत ज़्यादा अच्छा दिलाएगा। हो सकता है घर में उतना ज़्यादा मान सम्मान आपका हो ना हो, लेकिन आपके करियर की वजह से, आपके काम की वजह से आपको हमेशा एप्रिसिएशन मिलेगा। आपको एक बहुत अच्छा पद मिल सकता है, आप बहुत अच्छे अधिकारी लेवल तक जा सकते हैं, अधिकारी बन सकते हैं। हालांकि आपको इसके लिए काफ़ी हार्डवर्क करना पड़ेगा, आपको काफ़ी मेहनत से गुजरना पड़ेगा, बहुत सारे कठिन परिस्थितियों से आपको गुजरना पड़ेगा, तभी आप ये सब जो चाहते हैं हासिल कर पाएंगे। अदरवाइज आपको काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टी हो सकती है। दूसरा जो यहाँ एक आपको प्रॉब्लम जो आ सकती है वो ये आ सकती है कि आपको काफ़ी ज़्यादा डिले हो सकता है कभी-कभी, या बहुत बार आपको फ्रस्ट्रेट होना पड़ सकता है। आपने हो सकता है काफ़ी सारे एग्जाम दिए हों लेकिन आपका सिलेक्शन बार-बार नहीं हो रहा, ये स्थिति आपको काफ़ी परेशान करके रखेगी। साथ ही थोड़ा सा आपको मेंटल इश्यू भी रहेगा आपके काम की वजह से। इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा जिम्मेदारियां आपको आपके वर्क प्लेस पे आपके काम की वजह से दी जा सकती हैं, जिसकी वजह से आप कभी-कभी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में फील करेंगे अपने आप को। इसके बाद शनि आपके लगन को देखेंगे। देखिए लगन को देखना शनि द्वारा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ऐसे में ज़्यादा से ज़्यादा आप में परिपक्वता शनि अपनी दशा के दौरान देंगे, ज़्यादा से ज़्यादा मैच्योरिटी आप में आएगी और आप प्रत्येक कार्य को हैंडल करने लायक बनेंगे। इसके अलावा वास्तव में जीवन की जो कठिनाइयाँ हैं, जीवन की जो वास्तविकता है, उससे शनि आपको अवगत करवाने वाले हैं। ऐसे में निश्चित रूप से आप हर उस काम को कर पाएंगे जिस काम की आप स्ट्रांगली जिम्मेदारी लेते हैं, जिस काम के लिए आप परिपक्व हो जाते हैं। शनि की दशा में धीरे-धीरे आप काफ़ी ज़्यादा परिपक्व होते जाएंगे। शनि की दशा के दौरान आप जो मान सम्मान हासिल करेंगे, हो सकता है थोड़ा सा आपको डिले हो मान सम्मान, एप्रिसिएशन ये सब हासिल करने में। उसके बाद हम देख लेते हैं कौन से एज पीरियड में आपको ये दशा आ रही है। जैसे किसी जातक को बहुत ही अर्ली एज में ये दशा आ रही हो तो उसको अपने परिवार का अच्छा साथ मिल पाता है। अगर शनि आपका मजबूत स्थिति में है तो ऐसे में परिवार की पूरी केयर आपको मिल पाती है। लेकिन आपके ऊपर फिर भी जो फैमिली की जिम्मेदारियां हैं वो रहती हैं। आपका छोटी एज से ही कुछ हद तक आपको काम करने पड़ सकते हैं, कुछ जिम्मेदारियां निभानी पड़ सकती हैं छोटी-मोटी, तो ये सब आपको देखना पड़ेगा। इसके अलावा आपके जो माता-पिता हैं, स्टार्टिंग में अगर आपको शनि की दशा आती है तो ऐसे में आपके प्रति बहुत ज़्यादा केयरफुल हो सकते हैं। आपका परिवार थोड़ा सा रिजिड हो सकता है, बहुत सारे नियम कानून फॉलो करने वाले आपके परिवार में लोग हो सकते हैं, स्पेशली आपकी माता जी। इसके अलावा किसी जातक को अगर मिड एज में ऐसी दशा आती है तो मिड एज में जातक को स्टार्टिंग में काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है। हालांकि जातक निश्चित रूप से सक्सेस हासिल करता है, लेकिन उसको समय लग जाता है थोड़ा सा। तो कैरियर के लिए आपको शनि थोड़ा इंतजार अवश्य करवा सकते हैं। और मिड एज ऐसी ऐसी दशा है, मिड एज ऐसा समय है, ऐसी अवधि है वास्तव में जहां आप बहुत कुछ कर सकते हैं। तो शनि की दशा अगर आपको मिड एज में आ जाए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। फिर किसी को बहुत लेट एज में ऐसी दशा आती है तो शनि आपको प्रॉपर्टी या बिल्डिंग की वजह से धनवान बना सकता है। आपका पहले से कोई किया गया काम जिसकी वजह से शनि आपको बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन दिलाएगा। हो सकता है आप पॉलिटिक्स की तरफ या किसी बिजनेस को करने की तरफ आगे बढ़ें। तो ये सब रिजल्ट्स रहेंगे जब भी आपका फोर्थ हाउस में शनि स्थित हो और आपको शनि की महादशा आ रही हो।